Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम साइमन कमीशन को कंप्लीट कवर करेंगे। जो भी क्वेश्चन यहाँ से बन चुके हैं या बनते हैं वो सब भी इसी वीडियो में कवर हो जाएगा। UPPCS RO ARO में स्टेटमेंट वाइज यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि अभी आगे मिलेगा। क्या क्या इसकी सिफारिशें थी, क्यों इसका विरोध हुआ, ये सब चीज़ें इसमें देखेंगे। जितने भी हैंड रिटन नोट्स वगैरह आप देखते हैं ये सभी आपको UPPCS RO ARO और दोनों का जो पेड कंबाइंड ग्रुप चल रहा है उसमें मिल जाएगा। ज्वाइन करने के लिए नंबर दिया हुआ है, इस पर WhatsApp करेंगे तो ग्रुप की डिटेल्स मिल जाएगी। क्या क्या चीज़ें मिलती हैं वो भी उसी में लिखा हुआ है, कैसे ज्वाइन करना है वो भी उसी में प्रोसेस लिखा हुआ है, तो उसको करके आप ज्वाइन कर सकते हैं डिटेल लेकर। और सभी हैंड रिटन नोट्स उस पर होते हैं, जो पी वाई क्यूज़ होते हैं लास्ट टेन ईयर के सब्जेक्ट वाइज डिटेल में पूरा वो होता है, और जो टेस्ट वगैरह हैं वो भी सब आपको ग्रुप में ही मिलेगा, तो इस पर WhatsApp कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कब आया था, तो 1928 में साइमन कमीशन भारत आया था। अब यहाँ पे एक चीज़ और पूछा जाता है, जब अरेंज करने को आता है या फिर कभी-कभी ऐसे पूछा जाता है कि इसको घटनाओं को अरेंज करिए इस तरह से, तो कमीशन की नियुक्ति की गई थी 1927 में, 8 नवंबर 1927 या नवंबर 1927 लिखा हुआ मिलेगा। तो 27 में ही नियुक्ति हो गई थी, लेकिन कमीशन भारत में कब आया था, तो ये 1928 में आया था। और एग्जैक्ट डेट अगर पूछी जाए भारत कब पहुंचा, तो 3 फरवरी 1928 को पहुंचा था। 3 फरवरी 1928 में ये पहुंचा था। तो अगर अरेंज करने को आए तो नियुक्ति 27 में ही हो चुकी थी, याद रखिएगा। इसका उद्देश्य क्या था, तो 1919 में एक मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट आया था, तो उसकी जांच करने के लिए वो एक्ट आया था। उत्तरदायी सरकार की, मतलब जो उत्तरदायी सरकार बनाना था, जो स्वशासन वगैरह की बात की जा रही थी, उस दिशा में कितना काम हो चुका है उसकी समीक्षा करने के लिए 10 साल बाद ये बनना था एक कमीशन। लेकिन ये 10 साल के पहले ही बन गया, क्योंकि जो है ब्रिटेन में आम चुनाव होने वाले थे 1929 में, तो इसीलिए आम चुनाव के पहले ही इसको जो है कमीशन बना दिया गया, साइमन कमीशन। तो ये 1928 में ही बन गया था, 10 साल के पहले ही। किस लिए आया था, 1919 के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार की जो एक्ट था उसकी समीक्षा करने के लिए। फिर इसमें कितने कितने सदस्य थे, तो अध्यक्ष सहित टोटल 7 सदस्य थे इसमें। इसके अध्यक्ष थे जॉन साइमन, इसीलिए इसका नाम है आ, साइमन कमीशन। ये किस पार्टी से संबंधित थे, तो लिबरल पार्टी के थे ये जॉन साइमन। बाकी के जो 6 नाम है वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें से नहीं पूछा जाता है साइमन कमीशन से आ, सभी के नाम। जो कुछ और कमीशन आगे भी मिलेंगे जब आ, आगे के वीडियोज़ में, तो उसमें जो है थोड़ा नाम वगैरह भी पूछे जाते हैं, लेकिन यहाँ पे बस इतना याद रखिएगा, इसके अध्यक्ष थे जॉन साइमन। भारत पहुंचा 3 फरवरी 1928 को। सबसे पहले ये बम्बई पहुंचा, उसके बाद भारत के अलग अलग एरियाज़ में गया था, तो उन सभी में बाद में गया। सबसे पहले याद रखिएगा बम्बई पहुंचा था 3 फरवरी 1928 को। यहाँ पे काफ़ी विरोध वगैरह किया गया था इसका, साइमन कमीशन वा, वापस जाओ इस तरह से नारे लगाए गए थे। भारत में साइमन कमीशन का विरोध का कारण क्या था, क्योंकि जितने भी सदस्य थे इसमें कोई भी भारतीय शामिल नहीं था। भारत के लिए एक्ट बनाया गया था और उसकी समीक्षा करने के लिए जो जो आयोग बना उसमें कोई भारतीय था ही नहीं, इसीलिए जो है इसका विरोध किया गया था भारतीयों के द्वारा। इसको श्वेत कमीशन कहा गया था। श्वेत कमीशन मतलब सभी अंग्रेज हैं। इसके अलावा कांग्रेस के जो 1927 के डॉक्टर अंसारी वाला जो अधिवेशन हुआ था उसमें इसके इस कमीशन की बहिष्कार की पूरी योजना बनाई गई। 1927 में ही इसकी योजना बनाई दी गई थी कि ये आयोग जब आएगा, क्योंकि पहले से पता था कि कोई भी भारतीय सदस्य इसमें शामिल नहीं है, तो जब ये भारत आएगा तो इसका विरोध करना है, इसकी पहले से योजना बन गई थी 1927 के अधिवेशन में, जो कि मद्रास में हुआ था 1927 में। डॉक्टर अंसारी इसके अध्यक्ष थे। अब यहाँ पे जो पूछा जाता है, सबसे मेन चीज़ जो इससे आती है कि साइमन कमीशन का विरोध किसने नहीं किया था, वो वाला आता है। लेकिन पहले देख लीजिए किसने किसने विरोध किया था। विरोध करने वालों में कांग्रेस थी पूरी, हिंदू महासभा थी, लिबरल फेडरेशन थी, किसान मजदूर पार्टी थी, कम्युनिस्ट पार्टी थी, मुस्लिम लीग भी विरोध कर रही थी, जिसमें एक मुस्लिम लीग में दो धड़ में बट गए थे, आधे लोग विरोध कर रहे थे, आधे लोग नहीं विरोध कर रहे थे साइमन कमीशन का। जो जिन्ना वाला गुट था वो उसने साइमन कमीशन का विरोध किया था, ये याद रखिएगा। और जो एक मोहम्मद शफ़ी वाला धड़ था, जो उनका ग्रुप था, उसने जो है इसका कमीशन का सहयोग दिया था, कमीशन को सहयोग करने के पक्ष में था ये वाला ग्रुप, मोहम्मद शफ़ी वाला ग्रुप। तो दो उसमें बट गई थी मुस्लिम लीग यहाँ पर साइमन कमीशन के विरोध और समर्थन में। इसके बाद जो है अभी आगे देखेंगे किसने समर्थन नहीं किया था। सबसे पहले समर्थन नहीं करने वालों में लाहौर में एक मेन व्यक्ति थे लाला लाजपत राय, इन पे लाठी चार्ज हुआ था, जिसके बाद उनकी मृत्यु भी हो गई थी ला, लाला लाजपत राय की। तो याद रखिएगा कहाँ पर मृत्यु हुई थी, कहाँ पर विरोध करने के दौरान, तो लाहौर में। लखनऊ में विरोध करने वाले में जो प्रमुख व्यक्ति थे पंडित गोविंद बल्लभ पंत थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। दोनों के नाम पूछे जा चुके हैं एग्जाम में। पंडित गोविंद बल्लभ पंत कहाँ से एक्टिव थे जब साइमन कमीशन का विरोध हो रहा था, तो लखनऊ से। नेक्स्ट यहाँ पर साइमन कमीशन का समर्थन करने वाली पार्टी कौन कौन सी थी, तो जस्टिस पार्टी थी मद्रास की, ये इंपॉर्टेंट है बहुत, इससे कई बार क्वेश्चन बन चुके हैं। तो जस्टिस पार्टी ने इसका समर्थन दिया था इसको, साइमन कमीशन को। यूनियनिस्ट पार्टी पार्टी थी जो कि पंजाब की थी, डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन थी जो अंबेडकर जी के द्वारा चलाई जा रही थी, और जितने भी हरिजन रिलेटेड ग्रुप्स थे उन्होंने भी साइमन कमीशन का सहयोग दिया था। तो ये याद रखिएगा, ये पार्टी कई बार पूछी जा चुकी है। नेक्स्ट यहाँ पर आपने ये भी देखा होगा कि जब स्वराज पार्टी गठित हुई थी, पिछले वीडियो में देखा होगा, स्वराज पार्टी का जब गठन हुआ था तो उन्होंने जब बाद में जब चुनाव हुआ था उसका, स्वराज पार्टी शामिल हुई थी विधानसभा में, चुनाव में पार्टिसिपेट किया था उसने, तो मद्रास और पंजाब से वो हार गई थी, मतलब हार गई थी मतलब एक आशा रूप उसको सफलता नहीं मिली थी। तो इस तरह से वही ये यही सब पार्टी थी जिन्होंने साइमन कमीशन का समर्थन दिया और बाकी लोगों ने जो है साइमन कमीशन का विरोध ही किया था भारत में। नेक्स्ट यहाँ पर साइमन कमीशन की रिपोर्ट आखिरकार प्रकाशित हो गई, मतलब कुछ भी फर्क नहीं पड़ा, वो जैसा चल रहा था चीज़ें वैसी ही चली विरोध वगैरह होने के बावजूद। तो 27 मई 1930 को उसने अपनी रिपोर्ट सौंप दी और रिपोर्ट की प्रमुख जो सिफारिशें हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, कभी कभी मेंस वगैरह में भी यहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं, तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा क्या क्या सिफारिशें थी। और पीसीएस में इस तरह से बहुत क्वेश्चन पूछा पूछा जाता है, निम्न में से कौन सी साइमन कमीशन की मुख्य सिफारिशें थी या निम्न में से कौन सिफारिशों में शामिल नहीं है। तो जो जो है सभी यहीं पर लिखा है। द्वैध शासन समाप्त करने और प्रांतों को स्वायत्तता देने की बात इसमें की गई थी, द्वैध शासन समाप्त करने की बात इसमें की गई थी, याद रखेगा। गवर्नर जनरल का अधिकार बढ़ाने का इसमें सुझाव दिया गया था। जो भारतीय थे उनके मताधिकार में विस्तार, मतलब मताधिकार का अधिकार को थोड़ा और बढ़ाने की बात की गई थी, 10 से 15% तक करने की बात की गई थी, कितने लोग मताधिकार करें, मतलब मत का अपने प्रयोग करें।
तो ये एक चीज़ थी। फिर प्रांतीय विधानमंडल विस्तार की बात की गई थी, मुसलमानों को विशेष प्रतिनिधित्व देने की बात इसमें कही गई थी साइमन कमीशन में। इसके अलावा भारतीय विषयों पर विचार विमर्श करने के लिए काउंसिल बनाने और इसमें ब्रिटिश प्रांतों और देसी रियासतों के प्रतिनिधियों को स्थान देने की बात कही गई थी। मतलब एक काउंसिल बनाने की बात करी गई थी कि भारतीय जितने भी विषय हों उसको उस पर विचार करने के लिए एक काउंसिल बने और जिसमें जो है ब्रिटिश प्रांत को भी और जो देसी रियासत है उनको भी उसमें जगह मिले। तो ये एक साइमन कमीशन की बात थी। नेक्स्ट यहाँ पर केंद्रीय विधानमंडल का पुनर्गठन किया जाए और एक ये चीज़ कई बार पूछा जा चुका है, ये दो ये तीन चीज़ें बहुत बार पूछी जा चुकी हैं। केंद्रीय विधानमंडल का पुनर्गठन, उसके बाद बर्मा को भारत से अलग करने की बात इसी में की गई थी सबसे पहले साइमन कमीशन में, जो बर्मा को भारत में शामिल कर लिया गया था। उसके बाद 1935 में इसको बर्मा को अलग किया गया था, जो म्यांमार है अभी। तो इसकी बात साइमन कमीशन ने ही कही थी 1928 में। सिंध को बम्बई से अलग करने की बात इसमें की गई, सिंध को बम्बई से अलग करने की बात की गई। उड़ीसा को अलग प्रांत बनाने की बात की गई। पहले बिहार उड़ीसा एक ही में वो गिना जाता था, लेकिन जो है बाद में उड़ीसा को अलग प्रांत बनाया गया था, तो उड़ीसा को अलग प्रांत बनाने की सिफारिश साइमन कमीशन ने की थी। सेना के को भारतीयकरण, सेना का भारतीयकरण करने की बात यहाँ पर की गई थी साइमन कमीशन के द्वारा। तो कुछ कुछ अच्छी चीज़ें भी थी, लेकिन जितनी इन लोगों ने किया था उसमें इनका मोटिव रहता था हमेशा कि ब्रिटिश सरकार ही मजबूत हो और कोई भी भारतीयों को शामिल नहीं करते थे, हमेशा उपेक्षा करते थे, विरोध का मेन यही कारण था। नेक्स्ट यहाँ पर इस कमीशन ने भारतीयों को उत्तरदायित्व के अयोग्य बताया। उन्होंने कहा था, मतलब इस कमीशन के जो लोग थे उन्होंने कहा था कि भारतीय जो हैं अपना शासन नहीं कर सकते हैं, ऐसा इन्होंने एक बाद में रिजल्ट के स्वरूप, मतलब एक तमाचा टाइप का मारा था भारतीयों के मुंह पे कि जो है आप अपना संविधान खुद बनाइए, बना के दिखाइए कि आप एक ऐसा संविधान बना दीजिए जिसको सबको मान्य हो, आपके सभी भारतीयों को मान्य हो, ऐसा कुछ बना के दिखाइए। तो बाद में वही नेहरू रिपोर्ट वगैरह आई थी, तो जिसके जवाब में ये जब ये बनाया गया था, ये जब चुनौती मिली थी तो मोतीलाल नेहरू ने नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, जो हम आगे वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि उसमें भी बहुत सारी सिफारिशें थी। नेहरू रिपोर्ट से अलग से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो अलग वीडियो में देखेंगे। ये वाला वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये सभी नोट्स वगैरह के लिए आप UPPCS RO ARO या कंबाइंड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर दिया हुआ है, इस पर WhatsApp करके ग्रुप की डिटेल्स ले सकते हैं। सभी चीज़ें आपको वहीं पे मिलेंगी, करंट अफेयर या फिर जितने भी सब्जेक्ट वाइज नोट्स हैं या फिर जो भी टेस्ट वगैरह हैं सब आपको वहीं पर मिलेंगे PYQ के साथ। Thank you so much watching Breaktime Classes.